नमस्ते दोस्तों, आज मैं फिर से आ गई हूँ एक नई रेसिपी के साथ। तो वीडियो को पूरा देखिए और रेसिपी अगर पसंद आए तो लाइक करिए। तो देखिए, आज मैं बनाने वाली थी छोटी वाली मछली, सबसे छोटी मछली जो आती है वो। उसके लिए मैंने लिया है एक चम्मच jeera और 10-12 के करीब है Kali mirch और मैंने लिया है डेढ़ चम्मच के करीब sarso, पीली वाली है, आप काली भी यूज़ कर सकते हो। और मैंने थोड़ा सा लिया है पोस्ता दाना, ये ऑप्शनल है। और उसके बाद मैंने लिया है lahsun, lahsun थोड़ा ज़्यादा चाहिए होता है फ़िश में। उसके बाद मेरे पास साबुत lal mirch नहीं थी तो मैंने मिर्ची पाउडर ही डाल दिया है और धनिया पाउडर डाल दिया है। बस इतनी चीज़ें जाएंगी और कोई मसाला नहीं जाएगा। और उसके बाद मैंने इसमें डाल दिया है पानी। और अब इसको हम एकदम महीन पेस्ट बना लेंगे, अच्छे से पीस लेंगे इसको। देखिए, बस ये तीन चार ही मसाले डल के बनते हैं, लेकिन बहुत ही स्वाद बनता है। अब ये देखिए, ये जो मछली है ना, वो ये वैसे हमारे तरफ तो इसको डेढ़ुला बोलते हैं, कुछ लोग मछली का बच्चा बोलते हैं, बट ये बहुत ही रेयर फ़िश है, हमेशा नहीं मिलती। और इसको बस ऐसे ऐसे हिला के ना धो देना होता है, अंदर से कुछ निकलता नहीं है। लेकिन बस ये है कि धोने में ना कम से कम दस, पंद्रह, बीस बार भी धोना पड़ सकता है आपको, लेकिन सिर्फ पानी एक्सचेंज करना होता है, बहुत ज़्यादा कुछ अंदर से नहीं निकलता है। तो मैंने धो लिया था। अब इसमें मैंने डाल दिया है आधी चम्मच हल्दी पाउडर। Namak स्वाद के हिसाब से डालना है जितना आप खाते हो। उसके बाद ये जो मैंने पेस्ट बनाया था ना, इससे मुझे कुछ और भी रेसिपी बनानी है, तो इसमें से मैं निकाल के इसमें तीन चम्मच के करीब डाल दूँगी ये वाला पेस्ट जो है। ज़्यादा भी डाल सकते हैं, थोड़ा कम भी डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और अब इन सबको हम क्या करेंगे कि अच्छे से मिला लेंगे। अच्छा, थोड़ा सा मैंने ये किचन किंग मसाला भी डाला है, थोड़ा सा। आप चाहो तो डालो, चाहो तो नहीं डालो। वैसे सिर्फ sarso, lahsun, मिर्ची भी डाल दो ना फ़िश में तो अच्छी बनती है। तो उसके बाद इन सबको हम अच्छे से मिला लेंगे। और ये रेसिपी ना बिल्कुल उतनी देर में तैयार होती है जितनी देर में अंडे का ऑमलेट। और मेरे हस्बैंड को तो ये बहुत ही पसंद है, बट ये फ़िश हमेशा मिलती नहीं है, बहुत रेयर फ़िश है। तो लेकिन मैं तो नहीं खाती, बट जब मैं खाती थी तो मुझे पता था कि ये बहुत ही टेस्टी बनता है। तो अभी देखिए, मैंने ये पैन चढ़ा दिया है गर्म होने के लिए और मैंने उनको मसाले में मिला के रख दिया है फ़िश को। और ये बिल्कुल चार पाँच मिनट में बन के ना ये रेडी हो जाता है और बहुत ही स्वाद बनता है। तो देखिए, पैन गरम हो गया है, मैंने तेल डाला है, तेल हिसाब से ही डालना है। और इस तरीके से हर तरफ ग्रीस कर लेना है कढ़ाई को। और अब ये जो मैंने पूरा मिक्सचर बना के रखा था ना, इसको ऐसे डाल देना है। बिल्कुल जैसे ऑमलेट का बैटर डालते हैं वैसे ही डालना है, हर तरफ फैला देना है।
और गैस जो है उसको मीडियम टू लो पे करके और ढक देना है इसको और ढक के पकाना है तीन चार मिनट के करीब एक तरफ। देखिए मैंने ढक दिया है। और अब देखो इसको बीच बीच में देखना है कि जल ना जाए। तो देखो पानी रिलीज़ हुआ है और उसी पानी में ये पकेगा, बाहर से कुछ नहीं डालना है। वैसे भी फ़िश तो बहुत जल्दी पक जाता है। थोड़ी थोड़ी देर पे देखना बहुत ज़रूरी है ताकि जल ना जाए। तो देखो ये ऑलमोस्ट सिक्सटी परसेंट पक चुका है। अब देखो अब ये पूरा पानी जब सूख गया ना, फिर इसको हम पलटेंगे बहुत ही सावधानी से, नहीं तो बिल्कुल इसका चोखा बन जाएगा, चटनी बन जाएगी फ़िश की। तो ऐसे बहुत ही सावधानी से, और इसको पूरे प्रोसेस में ना सिर्फ दो बार ही चलाना होता है। एक मैं अभी चला रही हूँ, एक बार और इसको पलटना रहेगा। तो देखिए मैंने इसको पूरा पलटा और पलट के फिर से इसको ऐसे अच्छे से फैला देंगे और फिर ढक देंगे। और ढक के फिर से इसको वही मीडियम टू लो फ्लेम पे दो तीन मिनट इधर भी कुक कर लेंगे। वैसे वो कुक हो चुका है बट जितना कर ले अच्छा ही है। और देखिए ये पूरा गल चुका है, लेकिन अभी इसको ना हमें थोड़ा सा ना जैसे भूनते हैं ना, रेड करते हैं ना पकौड़ा, वैसे करना है इसको। तो देखिए मैंने थोड़ी देर और ढक दिया है ताकि पीछे की तरफ बिल्कुल क्रंची हो जाए। और अब मैंने इसको खोल लिया है। इसमें मैं डालूंगी थोड़ा सा अमचूर पाउडर। अमचूर पाउडर नहीं है तो आप नींबू भी निचोड़ सकते हैं। तो इसमें मैंने हर तरफ थोड़ा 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 करके स्प्रिंकल कर दिया है, क्योंकि ना इसको बहुत ज़्यादा चलाना तो है नहीं, तो एक जगह डालेंगे तो फिर मिल नहीं पाएगा। और अब इसको एक बार और हमें पलटना है, मतलब ये पूरा फ़िश बनने में सिर्फ दो बार ही पलटना है। और देखिए कितना बढ़िया बिल्कुल लाल लाल हो चुका है पीछे के तरफ। ऐसे सावधानी से इसको पलटना है ताकि बहुत ज़्यादा ऐसे पिस ना जाए। और देखो अब ये जो है ना ये बन चुका है, बन के बिल्कुल रेडी है, बिल्कुल लाल लाल दिख रहा है, आप देख सकते हैं। और फ़िश तो गलने में बहुत ही कम टाइम लगता है। और ये सच मैंने बोला था कि बिल्कुल ऑमलेट इतने टाइम में ही बन जाता है। तो गैस अब मैं कर रही हूँ बंद। इसके बाद इसको अब हम थोड़ी देर बाद सर्व कर सकते हैं। वैसे तो ये रोटी पराठे के साथ ज़्यादा अच्छा लगता है। तो रेसिपी आप को अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिए, और अगर चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए और दोस्तों के साथ शेयर भी करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।